नमस्कार, जय धन्वंतरी और स्वागत है आपका एक बार फिर से। इससे पहले की वीडियो में हमने बात की थी कि कास होने से पहले, खांसी होने से पहले आपको किस तरह के सिम्टम दिखाई देंगे और जो वातज खांस है उसके क्या सिम्टम रहेंगे, क्या ट्रीटमेंट, उसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या रहेगा, उसके बारे में हमने बात की थी। तो अब आगे हम कंटिन्यू बात करते हैं पित्तज खास, कफज खास के बारे में। तो पित्तज खास रहती है, उसमें क्या रहता है, उसमें क्या रहता है, उर प्रदेश में जलन रहती है हमारे, अर्थात हमारे थोरेक्सिक कैविटी में, इधर हमारे चेस्ट में ऐसे बर्निंग सेंसेशन, ऐसे जलन जैसा कुछ हमें फील होता है। जैसे एसिडिटी में पेट में फील होता है, वैसे यहाँ पे हमें उष्णता, दाह जैसा कुछ फील होएगा। और उसके बाद में क्या रहता है कि मुख का स्वाद होता है वो कड़वा रहता है, ऐसे मुख में कड़वा स्वाद रहेगा, ऐसे आ, हर चीज़ खाने में भी स्वाद नहीं आएगा, मुख का स्वाद तिक्त रस प्रधान रहेगा, मतलब कड़वा रहेगा। और हमारा जो मुख है वह सूखेगा बार बार, मुख में शोष होगा बार बार, ऐसे जो लार है वह भी शुष्क हो जाएगी, झागयुक्त हो जाएगी, गले में शुष्कता रहेगी, गला भी बार बार सूखेगा। और उसके बाद में क्या रहता है कि जो तृष्णा रहती है, बार बार प्यास लगती है हमें, वह बार बार प्यास लगेगी। और ज़्यादा अगर ऐसे पित्त बढ़ जाता है तो उस वजह से मिचली आकर, जी मिचलाकर उल्टी भी हो सकती है इस तरह के खांस में। जैसे कई बार क्या है कि ज़्यादा गला सूखता है तो हम बार बार लार को निगलते रहते हैं या हल्का हल्का पानी पीते रहते हैं, लेकिन उसके बाद में एक टाइम के बाद में क्या होता है कि ऐसे जी मिचलाता है और उसके बाद में उल्टी हो जाती है। तो उस केस में क्या रहता है, जब गला ज़्यादा सूख रहा होता है और ये सब सिम्टम देखने को मिल रहे हैं, उल्टी वगैरह, तो वह पित्तज कास रहता है। तो उसमें हमारा लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या होगा, तो उसके लिए जो पहला उपाय है उसमें आपको चंद्रामृत रस लेना है one twenty five M G, सूतशेखर रस लेना है one twenty five M G और कफ केतु रस लेना है टू फिफ्टी एम जी, और ये आपको शहद के साथ लेना है दो से तीन बार दिन में, ठीक है। अब दूसरे उपाय के बारे में बात करते हैं। उसके में या तो आप ये बटिया अगर आपको माइल्ड सिम्टम है तो आप ये लीजिए, और अगर मॉडरेट और सीवियर टाइप में आपको ये सिम्टम आ रहे हैं तो आप इसके साथ में वासादिरिष्ट आती है, वह आपको सुबह शाम चार चम्मच लेनी है। तो उसमें क्या करना है, चार चम्मच आपको वासादिरिष्ट लेनी है, ये औसत लेनी है, और उसमें चार चम्मच आपको पानी मिला के लेना है, ठीक है। लवंग आदि वटी है वह आपको चूस कर खानी है दिन में तीन बार दो दो वटियाँ। और उसके बाद में अगर जैसे कफ आपके है बहुत ज़्यादा है और निकल रहा है, कफ ज़्यादा निकल रहा है, उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, तालीसादी चूर्ण लेना है पाँच ग्राम, शहद के साथ ले लीजिए। और अगर आपके कफ कम मात्रा में है और वह निकल नहीं रहा, ऐसे आपको चाह रहे हैं कि यह निकल जाए तो शांति मिल जाए, तो उस टाइम पे आपको क्या है, सीतोपलादी चूर्ण लेना है पाँच ग्राम शहद के साथ में, ठीक है। अब उसके बाद में बात करते हैं हम कफज कास की। तो कफज कास में क्या रहता है कि इसमें कफ बहुत अधिक मात्रा में निकलता है, दोष सब उत्क्लेशित रहते हैं, खाने में अरुचि हो जाती है, मुख में भी अरुचि जैसा, क्लिन्नता जैसी कुछ रहता है और अपच हो जाता है, खाना भूख नहीं लगती है। और इसमें क्या रहता है कि ये मेनली कफज में क्या है, वेदना रहित होता है। गले में या हमारे छाती में कहीं भी साइड में, पसलियों वगैरह में, पीछे कमर में, उधर में, यहाँ पे पेन नहीं रहता। ज़्यादा कफन निकलता है लेकिन पेन नहीं रहता। तो वो सिम्टम क्या कफज में रहते हैं, कफज कास में रहते हैं, यानी कि जो कफ पर दोष की प्रधानता की वजह से खांसी रहती है, उसमें यह सिम्टम हमें देखने को मिलते हैं। तो उसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या रहेगा, उसके लिए पहला उपाय है आपको लेना कफ कुठार रस टू फिफ्टी एम जी, ठीक है। चंद्रामृत रस ले लीजिए one twenty five M G और वही तालीसादी चूर्ण है वो टू पॉइंट फाइव ग्राम लेना है। शहद के साथ आप ये लीजिए दिन में तीन से चार बार। और दूसरा उपाय, दूसरा उपाय में आपको अभ्रक भस्म लेनी है one twenty five M G, रस सिंदूर लेना है सिक्सटी एम जी, साठ एम जी, और जो चंद्रामृत रस है वह लेना है वन ट्वेंटी फाइव एम जी। उसके बाद में जो तीसरा उपाय है, वह तीसरे उपाय में आपको लेना है लवंग आदि बटी है, वह इसके साथ आप या तो ये अलग से रखिए या इन पहले और दूसरे उपाय के साथ में ये है वो आपको अगर जब कम से थोड़े ज़्यादा और अधिक सिम्टम दिख रहे हैं तो ये आप उनके साथ में रखिए, ठीक है। तो उसमें आपको क्या लवंग आदि वटी आपको है, या फिर आप व्योषादि वटी दीजिए या लवंगादि वटी, इसको चूस के दो दो गोलियां दिन में तीन बार आपको इसको चूस के खानी है। और आपको क्वाथ में काढ़ा बना के पीना है, दस मूल का क्वाथ, पीपली का क्वाथ, या फिर आप दस मूल का पीपली का क्वाथ लीजिए, या इसके अलावा आप तालीसादी चूर्ण है वह भी इसमें ऐड करके तीन से पाँच बार आप ये काढ़ा दिन में पी लीजिए अपने जो उष्णता, अपने शरीर की प्रकृति वगैरह के हिसाब से। और अगर आप वैद्य के परामर्श लेंगे तो वह आपको अच्छे से आपकी प्रकृति वगैरह परीक्षण करके सब बता देंगे कि किस तरह से कितने टाइम पे क्या रहेगा। बाकी normal common line of treatment वो मैं आपको उससे आपको मैं अवगत करा रही हूँ। तो अभी इसके बाद में भी जो खांसी है, जो दो तरह की खांसी और बच गई है, उसमें अलग-अलग तरह के सिम्टम रह रहे हैं। अगर फर्स्ट वीडियो में हमने जो वातज कास की बात की थी और इस, इस जो सेकंड पार्ट है इसमें हमने पित्तज और कफज ये दो इसके पार्ट के बारे में, तीन तरह की खांसी के बारे में हमने बात कर ली। अगर आपको सिम्टम इसमें से नहीं मिल रहे हैं, अगर आपको इससे अलग सिम्टम है, तो वो जो नेक्स्ट आने वाली वीडियो है इसके थर्ड पार्ट है उसके अंदर आप में जो सिम्टम है उसमें आप देखिए, आपको उसमें से आपको मिल जाए तो समझ लीजिए आपको इसी तरह की खांसी है और आप उसमें क्या लाइन ऑफ ट्रीटमेंट आपका रहेगा वो आप बात करेंगे थर्ड वीडियो में। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को शेयर करिए ताकि आपके परिजन, आपके परिचित लोग भी हैं वह इस जागरूकता के जो जागरूकता का जो ये एक संदेश जो मैं देना चाह रही हूँ उससे अवगत हो जाएं। और अगर उनके खांसी है या फिर वो किसी वजह से वैद्य से या डॉक्टर से नहीं मिल पा रहे हैं तो वह इस तरह के ट्रीटमेंट से स्वयं आपका इलाज कर ले, क्योंकि कोविड का टाइम है, कोरोना का टाइम है, तो हर बार डॉक्टर अवेलेबल हो ऐसा नहीं हो सकता। तो इसके लिए हमें कुछ ऐसे उपाय होने चाहिए जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं हो, हम ले ले तो, और बाकी हमारी व्याधि भी है उससे भी हमें छुटकारा मिल जाए और उसके साइड इफ़ेक्ट भी हमें देखने को नहीं मिले। तो इसके लिए वीडियो को आगे से आज ज़रूर शेयर करिए, अपनों के साथ तो कम से कम करिए ताकि उन्हें अच्छे से अपने जो डिजीज़ है, खांसी है, उससे आराम मिल जाए। और आप कोई अगर खांस रहा है, वो आपको अच्छा भी नहीं लग रहा है तो उसके साथ भी वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि उसकी खांसी से आपको भी प्रॉब्लम हो रही है और लोगों में भी इन्फेक्शन फैल रहा है। तो अभी हम दो तरह की खांसी बच गई है, दो तरह की खांस बची है, वह हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो नमस्कार, जय धन्वंतरी।